नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं government employee news YouTube channel. क्या सरकार पुरानी पेंशन योजना लागू करने पर विचार कर रही? संसद से महत्वपूर्ण और ताज़ा अपडेट। दोस्तों, राज्यसभा में आज 7 फरवरी 2023 को पुरानी पेंशन योजना को फिर से लागू किए जाने के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी वित्त विभाग के द्वारा दी गई है, जिसके बारे में हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि पुरानी पेंशन योजना यानी कि OPS को लागू किया जाना, तो ये यहाँ पर राज्यसभा में वित्त मंत्रालय के अधीन काम करने वाले वित्तीय सेवाएं विभाग के द्वारा दिया गया एक महत्वपूर्ण जवाब है। तो पहले जान लेते हैं यहाँ पर सवालों को, उसके बाद में जानेंगे जवाबों को। तो यहाँ पर श्री दीपेंद्र सिंह हुड्डा जी के द्वारा सवाल पूछे गए थे कि क्या वित्त मंत्री जी यह बताने की कृपा करेंगे कि क्या सरकार को देश भर से केंद्र सरकार के कर्मचारियों के विभिन्न संघों और एसोसिएशनों से नई पेंशन योजना यानी कि NPS को निरस्त करने और OPS यानी कि पुरानी पेंशन योजना को लागू करने के लिए अभ्यावेदन प्राप्त हुए हैं। यदि हाँ, तो सरकार ने उनकी मांगों को पूरा करने के लिए क्या कार्रवाई की है? क्या सरकार पुरानी पेंशन योजना OPS को लागू करने पर विचार कर रही है? यदि हाँ, तो उससे जुड़ी हुई जानकारी क्या है, और यदि नहीं तो इसके क्या कारण हैं? तो ये पांच महत्वपूर्ण सवाल श्री दीपेंद्र सिंह हुड्डा के द्वारा पूछे गए हैं। इन सभी सवालों के जवाब आगे वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। लेकिन सरकारी कर्मचारियों के लिए कौन सी पेंशन योजना सबसे बेहतर है, उसके बारे में आपकी राय कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। तो यहाँ पर सवालों के जवाब दिए गए हैं जो कि इस प्रकार हैं। तो वित्त मंत्रालय में राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड़ जी के द्वारा जवाब दिए गए हैं। तो सभी सवालों के जवाब एक साथ में उनके द्वारा दिए गए हैं जो कि इस प्रकार हैं। भारत सरकार द्वारा वित्तीय रूप से संपोषणीय तरीके से वृद्धावस्था आय सुरक्षा प्रदान करने तथा विवेकपूर्ण निवेश के माध्यम से छोटी बचत को अर्थव्यवस्था के उत्पादक क्षेत्रों में चैनलाइज करने के लिए निर्धारित लाभ पेंशन प्रणाली के स्थान पर निर्धारित अंशदायी पेंशन योजना लागू करने के लिए राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली यानी कि NPS को आरंभ किया गया था। समय समय पर प्राप्त अभ्यावेदनों में पुरानी पेंशन योजना को पुनः बहाल करने का अनुरोध शामिल है, यानी कि अनुरोध कर्मचारियों के द्वारा किया जा रहा है। एक जनवरी 2004 को या उसके पश्चात भर्ती हुए केंद्र सरकार के कर्मचारियों के संबंध में पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने का कोई प्रस्ताव सरकार के विचाराधीन नहीं है, यानी कि फिलहाल सरकार ने यह साफ कर दिया एक बार कि 1 जनवरी 2004 और उसके पश्चात भर्ती हुए केंद्रीय कर्मचारियों को फिलहाल पुरानी पेंशन योजना का लाभ दिए जाने का कोई भी प्रस्ताव सरकार के पास विचाराधीन नहीं है।
भारत सरकार ने केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए NPS को युक्ति संगत बनाने और अभिदाताओं के हितों की रक्षा के लिए कदम उठाए हैं। इनमें सरकार के योगदान को पूर्व के वेतन प्लस डीए के 10 फीसदी से बढ़ाकर चौदह फीसदी किया गया है। इसके अलावा कर्मचारियों को टैक्स में छूट यहाँ पर दी गई है और आगे यहाँ पर ये भी कहा गया है कि इनकम टैक्स अधिनियम 1961 की धारा 80 सी के तहत पर कर छूट और देय राशि की एक मुफ्त निकासी के लिए कर छूट की सीमा को पूर्व के 40 फीसदी से बढ़ाकर 60 फीसदी किया गया है ताकि पूरी निकासी को आयकर से छूट प्राप्त हो। ये सभी शामिल हैं सरकारी कर्मचारियों के लिए जो फैसला लिया गया है उसके संबंध में। तो ये महत्वपूर्ण जानकारी फिलहाल सरकारी कर्मचारियों के लिए निकल कर आ रही है कि NPS के जगह पर पुरानी पेंशन योजना को लागू करने का फिलहाल कोई भी प्रस्ताव सरकार के पास में विचाराधीन नहीं है। देखना ये है कि इसके बारे में आगे क्या कदम सरकार के द्वारा उठाए जाने वाले हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें आपके दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करें हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। धन्यवाद।